नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे वो सोशल स्टडीज़ के होंगे। आपका टर्म वन का जो एग्जामिनेशन का पेपर होने वाला है एमसीक्यू बेस्ड होगा, तो उसी से रिलेटेड हम लोग आज एक Sample Paper को डिस्कस करेंगे। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया in which of the in which type of unemployment people appear to be employed. तो कौन सा ऐसा एम्प्लॉयमेंट होता है जिसमें लोग एम्प्लॉयड दिखते हैं लेकिन असलियत में होते नहीं हैं? तो this is called disguised unemployment. ठीक है, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is question number two. इसमें कहा गया which among the following is highest peak in Eastern Ghats. तो ईस्टर्न घाट्स की हाईएस्ट पीक कौन सी है? तो ए ऑप्शन इज खासी गलत है, कंचनजंगा भी गलत है, अनाईमुडी भी गलत है, Mahendragiri is the correct answer. तो डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थ्री है। इसमें कहा गया which of the following statement is not true about small scale manufacturing in village. तो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो होती है विलेजेस में उससे रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट गलत है, मतलब ट्रू नहीं है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। फर्स्ट दिया गया the production is done mostly at home, सही है। Farmers take help of their family members, ये भी सही है। स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग में चीज़ होती है दोनों। थर्ड में कहा गया farmers produce articles for their own use, own use के लिए आर्टिकल्स को प्रोड्यूस नहीं करते, ये चीज़ गलत है। और नेक्स्ट दी गई farmers engage in it to supplement their income, ये भी सही है। तो इसमें ए बी और डी जो है वो सही है, लेकिन गलत पूछा गया था, तो गलत कौन सा है? Option C is wrong of question number three. Question number four देखेंगे। क्वेश्चन फोर में कहा गया the Himalayan uplift out of Tethys sea and subsidence of northern flank of peninsular plateau resulted in the formation of large basin. Which of the following physical division of India was formed due to filling up of this depression? तो जो डिप्रेशन क्रिएट हुआ वहाँ पर उसको फिल करके जो भी आपका फिजिकल डिवीजन बना, ठीक है, वो फिजिकल डिवीजन कौन सा है ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। ठीक है, कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर फोर पे हम लोग आ गए हैं। तो इस क्वेश्चन का अगर आंसर देखा जाए तो इसका आंसर है नॉर्दर्न प्लेन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए क्या कहा गया है, complete the following table with correct information with regard to India. अब देखिए इंडिया के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन को कंप्लीट करना है। लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है। India latitude which passes at almost middle, ठीक है, और longitude which decides the time zone. अब आपको बताना है कौन सा ऐसा लॉन्गिट्यूड है जो टाइम जोन डिसाइड करता है और कौन सा ऐसा लैटिट्यूड है जो ऑलमोस्ट बीच से पास करता है। ठीक है, तो बीच से पास करने वाला जो लैटिट्यूड है वो है twenty three degree thirty minutes north. और अगर लॉन्गिट्यूड की बात करी जाए तो लॉन्गिट्यूड कौन सा है जो टाइम डिसाइड करता है, टाइम जोन डिसाइड करता है, वो है eighty two degree thirty minutes east. ठीक है, और इसको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे तो इसमें बी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, मैच द फॉलोइंग। अब आपको देखिए मैच द फॉलोइंग आपको बताना है इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। तो देखिए सॉवरेन दिया है, रिपब्लिक दिया है, फ्रेटर्निटी दिया है और सेकुलर दिया है।
तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया सॉवरन। अब सॉवरन को आप किससे जोड़ेंगे? People will have supreme right to make decisions. ठीक है, तो डिसीजन मेकिंग में सबसे ज़्यादा अगर पावर है, सबसे ज़्यादा राइट है किसी के पास, तो वो कौन है? खुद आम इंसान है। नेक्स्ट रिपब्लिक दिया गया। रिपब्लिक का मतलब क्या होता है? रिपब्लिक का मतलब होता है head of state is an elected person. ठीक है, फ्रैटर्निटी की बात की जाए तो भाईचारा मतलब ये होता है, तो इसमें अगर देखा जाए तो people should live like brothers and sisters, तो ये भी सही है। और सेकुलर में देखा जाए, सेकुलर का मतलब क्या होता है? Government will not favour any religion. तो जैसे भारत एक सेकुलर कंट्री है, यहाँ पर किसी भी रिलीजन को फेवर नहीं किया जाता। ठीक है, सब ए, सभी रिलीजन बराबर के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, arrange the following events in sequence. अब आपको यहाँ पे कई सारे इवेंट्स दिए गए हैं और उनको एक सीक्वेंस में क्रिएट करना है, लगाना है। तो देखिए सबसे पहले क्या हुआ था, Louis Louis sixteen became the king of France, तो ये सबसे पहले हुआ। इसके बाद क्या हुआ, constitution is framed to limit the power of king, पहले ये हुआ, फिर थर्ड पार्ट हुआ। उसके बाद देखा जाएगा तो फ्रांस बिकेम अ रिपब्लिक हुआ और लास्ट में क्या हुआ, Napoleon became emperor of France. ठीक है, तो इसमें टू थ्री वन फोर जो होगा that will be the correct answer. Next question is question number eight, who chair the drafting committee of Indian constitution. तो ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन कौन था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, तो ये थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो एट्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B. Ninth question में देखिए कहा गया scope of farming activities limited to Palampur due to. देखिए फार्मिंग एक्टिविटी जो थी वो पालमपुर में क्यों लिमिटेड थी, ये आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया। ठीक है, तो क्योंकि जो लैंड था, लैंड का अमाउंट जो था वो बहुत ही कम था, फिक्स्ड था। ठीक है, बहुत ज़्यादा लैंड नहीं अवेलेबल थी पालमपुर में, इसीलिए यहाँ पर activity, farming activity proper limited हो पाती थी, बहुत ज़्यादा नहीं हो पाती थी। Which geographical feature bounds India's mainland south of 22 degree north latitude. तो 22 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड की बात करी गई है। यहाँ पर जो भी आपके पास ये कहा गया है कि जो भी आपके पास ज्योग्राफिकल फीचर है जो बाउंड करता है इंडियाज़ मेनलैंड को, वो क्या है। ठीक है, तो ये अगर देखा जाए तो ये है सीज एंड ओशंस। ठीक है, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा। Next is question number eleven, the assembly elected in nineteen seventeen ninety two was called. तो देखिए जो असेंबली सेवनटीन नाइन्टी टू में इलेक्ट हुई उसको क्या कहा गया था, तो उसको कहा गया था कन्वेंशन। तो इसमें ए ऑप्शन सही है। Next is question number twelve, according to which act were elections held to provincial legislatures in India in nineteen thirty seven. तो देखिए इंडिया में जो नाइनटीन थर्टी सेवन में प्रोविंशियल इलेक्शंस हुए, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर पे जो इलेक्शंस हुए वो किस एक्ट के अकॉर्डिंगली हुए थे, तो ये हुए थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन थर्टी फाइव के according. Next question, question number thirteen देखिए, तो क्वेश्चन नंबर 13 है, देखिए पहले पूरी बात यहाँ पर दी गई है, ठीक है। यहाँ पर पूरा स्टेटमेंट बेस्ड थोड़ा सा क्वेश्चन है ये। Ghanshyam, a large farmer in Palampur, had just bought a few harvesters. Seeing this, uh, some farm laborers who work in uh, farm are unhappy. One of them said that now they will have less work. ठीक है, तो इस तरीके से पूरा दिया गया। अब यहाँ पे हम लोग सीधे इसके क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में कहा गया select the option that best signifies this situation. तो इस सिचुएशन को जो बेस्ट सिग्निफाई कर रहा है वो आपको इस क्वेश्चन में बताना है। ठीक है, अब देखिए चार यहाँ पर सिचुएशन दी गई हैं, जो बेस्ट सिग्निफाई करेगी। आपने ऊपर का स्टेटमेंट पढ़ा होगा तो हम आपको सीधे आंसर बता देते हैं। आंसर है small farmers are dependent on big farmers for work. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, which which among the following statement is incorrect. आपको बताना है कौन सा क्वेश्चन, कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। पहला दिया गया Kerala has highest literacy rate in India, बिल्कुल सही है। Next, literacy rate in India have increase from उन्नीस नाइनटीन फिफ्टी टू 2019, ये भी सही है। जो लिटरेसी रेट है वो भारत का इंक्रीज़ हुआ है 1951 से 2019 में, और सबसे ज़्यादा याद रखिएगा कहाँ पर है, केरल में है, और सबसे कम अगर पूछा जाए तो बिहार में है। नेक्स्ट आपको दिया गया है, नेक्स्ट में कहा गया सी ऑप्शन में दिया गया है literacy rate among the female is higher than the male, ये गलत है। फीमेल का लिटरेसी रेट हायर नहीं है, लोअर है देन मेल। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, इनकरेक्ट पूछा है, सी ऑप्शन पे आप टिक करेंगे। क्वेश्चन 15 में कहा गया why Chinese government is not considered democratic government. Chinese government को डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट क्यों नहीं मान सकते पूछा गया है। फर्स्ट दिया गया government is not accountable to people, गलत है। सेकंड दिया गया government is always form by communist party, ये ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, डेमोक्रेटिक इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो भी पार्टी बनेगी, जिसकी भी सरकार बनती है, वो हमेशा कम्युनिस्ट पार्टी की ही होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 16 में क्या कहा गया, the peninsular plateau is form by. Peninsular plateau का फॉर्मेशन किससे होता है आपको बताना है। तो पेनिनसुलर प्लेट्यू का जो फॉर्मेशन होता है वो होता है ब्लैक सॉइल से। ठीक है, मतलब फॉर्म्ड ऑफ, फॉर्म बाय नहीं, फॉर्म्ड ऑफ है, मतलब क्या है, सबसे ज़्यादा अगर देखा है सबसे ज़्यादा सॉइल जो प्रेजेंट है पेनिनसुलर प्लेट्यू में वो है ब्लैक सॉइल। इसी को रीगर सॉइल भी कहते हैं। और इसमें याद रखिएगा सबसे ज़्यादा कॉटन का प्रोडक्शन होता है, और इसमें अगर आप देखेंगे तो महाराष्ट्र का जो रीजन है उसमें सबसे ज़्यादा ब्लैक सॉइल रिच है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 देखिए। 17 में देखिए क्या कहा गया है, which of the following aspect is signified by the lady in the given figure. तो देखिए यहाँ पे एक लेडी है, ठीक है, अब आपको बताना है ये कौन से एस्पेक्ट को शो किया जा रहा है इस फिगर के थ्रू। तो ये क्या शो कर रहा है, दिस इज शोइंग लिबर्टी। ठीक है, लिबर्टी का मतलब होता है फ्रीडम। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया, क्वेश्चन नंबर 18 है, which of the following cartoon, which one of the following country showing this cartoon. तो देखिए एक यहाँ पर कार्टून दिखाया गया, आपको बताना है कौन सी कंट्री है जो इस कार्टून को शो कर रही है, मतलब किस कंट्री के बारे में कहा गया। At last one man one vote, I liked better than when I was the one man and the one vote. ठीक है, तो इस तरीके से है the one man and the one vote.
ठीक है, तो ये बात हो रही है इराक की, मतलब कहीं ना कहीं टेररिज्म की बात कर रहे हैं कि अगर एक आदमी रहेगा और एक ही वोट हो पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे उसकी जब वो जेल में चला गया तो वो जो लोग थे उसके कंट्री के वो बहुत ज़्यादा फ्री हो गए हैं और वो क्या कह रहे हैं कि वन मैन वन वोट। ठीक है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं ये उसी के उसी सेंटेंस को कह रहा है लेकिन दूसरी तरीके से कह रहा है, मतलब ये बाकी लोगों को मार देता तो सिर्फ एक ही मैन बचता तो एक ही आदमी वोट भी कर सकता था, उसी को ही वोट करता। ठीक है, तो इसमें Iraq will be the correct answer. Next question is question number nineteen. Nineteen देखिए, यहाँ पर आपके पास मैच द कॉलम है। देखिए इसमें क्या कहा गया, सबसे पहले एक्टिव सिटीज़न को मैच करना है। तो एक्टिव सिटीज़न को आपको पता होगा इसके पास वोट के लिए एंटाइटल होता है ये। ठीक है, फ्यूडल प्रिविलेजेस की बात करी जाए तो इसमें आ जाएगा services by peasants to lords. ठीक है, ये है फ्यूडल प्रिविलेजेस। ओल्ड रिजीम की बात करी जाए तो ये हो जाएगा society of France before 1789, old regime होता है। और टिथ की बात करी जाए तो टिथ क्या होता है, एक टैक्स होता है जो कि चर्च लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी है। ट्वेंटी क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया। देखिए ये मैप बेस्ड क्वेश्चन है आपके पास। Which of the which among the following state is located in extreme east of India and state located in central part of India. तो आपको बताना है एक्सट्रीम ईस्ट में जो स्टेट हो और साथ ही साथ सेंट्रल पार्ट में जो स्टेट हो वो आपको मैच बताना है क्या होगा। ठीक है, तो अगर देखिए यहाँ पर एक्सट्रीम, यहाँ पे सेंटर पे अगर देखा जाए तो आंध्र प्रदेश नहीं है, दिल्ली भी नहीं है, यहाँ मध्य प्रदेश सेंटर पे है और ईस्टर्न मोस्ट देखा जाए तो ये है अरुणाचल प्रदेश। सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं असर्शन रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन है। असर्शन रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया, इसमें कहा गया है a farm labourer does not get the wages set by the government. बिल्कुल सही बात है, जो फार्म लेबरर्स होते हैं उनको वो वेजेस नहीं मिलती हैं जो गवर्नमेंट सेट करती है। ठीक है, अब इसके पीछे रीज़न देखिए क्या दिया गया है, farm labourer is ready to work on low wages by seeing heavy competition for work among the farm labourers. अब देखिए क्योंकि बहुत सारे लेबर्स हैं और सब वो जानते हैं कि अगर उन्होंने काम सस्ते में नहीं किया, महंगे में किया, तो दूसरे इंसान को काम मिल जाएगा जो काम कम पैसे में कर देगा। तो इसीलिए कहीं ना कहीं इनका शोषण भी होता रहता है, एक्सप्लॉयटेशन भी होता रहता है और इनको कम वेजेस दी जाती हैं as per decided by the government. तो दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है और reason is the correct explanation of assertion. तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन 22 देखेंगे अब। 22 में देखिए क्या कहा गया, इसमें देखिए कहा गया है Napoleon Bonaparte crowned himself as emperor of France in 1804। ठीक है, तो एम्परर बना था फ्रांस का कौन, नेपोलियन बोनापार्ट, कब, 1904 में बना था। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। रीज़न में क्या दिया गया, directory of France allowed him allowed him to do so, ये गलत है। ठीक है, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें assertion is correct, reason is false, तो इसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा। 23 देखिए इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया latitudinal extent of India influences the season of India. जो लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है क्या वो सीजन ऑफ इंडिया को इन्फ्लुएंस करता है?
तो ये स्टेटमेंट जो आपको पहला दिया है ये गलत है, क्योंकि जो लैटिट्यूडनल एक्सटेंट होता है इंडिया का या किसी भी कंट्री का वो सीज़न को इफेक्ट नहीं करता, इन्फ्लुएंस नहीं करता है। रीज़न दिया गया duration of day and night is hardly felt at Kanyakumari but not so in Kashmir. ये आपका स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है। तो assertion is wrong, reason is correct, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन 24 देखिए, इसमें क्या कहा गया, the small farmers who constitute about 80% of total farms, farms in India find it difficult to obtain capital. ठीक है, तो ये बात जो है बिल्कुल सही कही गई है। ठीक है, स्मॉल फार्मर्स जो होते हैं अप्रॉक्सीमेटली 80% हैं टोटल फार्मर्स जितने भारत में हैं, इनको आसानी से कैपिटल या ये कह सकते हैं लोन्स नहीं मिलते हैं। रीज़न क्या दिया गया, the small size of their plots land are not able to produce enough. ठीक है, तो ये भी ऑप्शन जो है आपके पास सही है। कैपिटल की बात करी जाए या बात करी जाए जैसे प्रोड्यूस जो भी होता है, जो भी इनको पैसे मिलने होते हैं बहुत ही कम मिलते हैं। तो इसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि इनके पास लैंड बहुत कम होता है तो जो प्रोडक्शन होता है बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता। तो इसमें असर्शन भी सही हो जाएगा, रीज़न भी सही हो जाएगा और एक्सप्लेनेशन भी सही हो जाएगा। तो A option will be correct of question number 24। 25 में देखिए क्या दिया गया है, इसमें कहा गया है असर्शन है India occupies a major part of South Asia. ठीक है, इंडिया जो है क्या वो मेजर पार्ट है साउथ एशिया का, तो बिल्कुल ठीक है। रीज़न में दिया है India is southward extension of Asian continent, ये भी आपका ऑप्शन सही है। तो इसमें भी देखा जाए तो असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है और एक्सप्लेनेशन भी सही है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो सही हो जाएगा। इसके बाद हम लोग केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस को देखेंगे। केस स्टडी में देखिए इसमें सबसे पहले आपको एक केस दिया रहेगा, फिर केस से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो केस हम आपको दिखा दे रहे हैं, इस केस को आप लोग पढ़ लीजिएगा और फिर आते हैं इसके क्वेश्चंस पे। तो देखिए ये भी केस है आपका और फिर ये आ गए फर्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है ट्वेंटी सिक्स्थ। देखिए इसमें क्या कहा गया, इसमें कहा गया है the third estate comprised of. तो जो थर्ड स्टेट है वो क्या है, ठीक है, उसमें लिए पूछा गया है। पुअर सर्वेंट्स हैं, पीजेंट्स एंड आर्टिसंस हैं, big businessman, merchants, lawyer etcetera, और दिया गया है ऑल ऑफ द अबव. तो ये सारे के सारे जो दिए गए हैं बिल्कुल सही हैं। तो थर्ड स्टेट में पुअर सर्वेंट्स भी आते हैं, पीजेंट्स, आर्टिसंस भी आते हैं, बिग बिजनेसमैन, मर्चेंट्स और लॉयर्स भी आते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा all of the above. Question number 27 में आते हैं, which estate in France were exempted from paying taxes. तो कौन सा स्टेट था फ्रांस का जो कि टैक्स नहीं पे करता था, जिनको टैक्स नहीं देना पड़ता था, तो वो थे फर्स्ट और सेकंड स्टेट। ठीक है, फर्स्ट और सेकंड स्टेट के जो लोग थे उनको टैक्स नहीं देना पड़ता था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर 28 है, who advocated that each member should have one vote. तो किसने ये चीज़, किसके, किसने बात करी है कि हर एक मेंबर के पास सिर्फ एक वोट होना चाहिए। ठीक है, तो रूसो ने बात करी है, तो इसका बी ऑप्शन जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 28 का। क्वेश्चन नंबर 29 पे आएंगे। 29 में देखिए क्या कहा गया, which of the following aspect is are incorrect about middle class that emerge during eighteen century. ठीक है, तो आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें इनकरेक्ट है और किससे रिलेटेड है, मिडिल क्लास से रिलेटेड है। ठीक है, तो मिडिल क्लास से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है एटीन्थ सेंचुरी के हिसाब से, याद रखिएगा।
ठीक है, तो ये देखिए फर्स्ट में क्या कहा गया, they earn their wealth through an expanding overseas trade and from manufacturing of good, ये सही है। They were educated people who believe that no privileges should be provided to a particular group, ये भी सही है। They emphasize the importance of natural law and social equality, ये भी सही है। और जो फोर्थ दिया गया उसमें कहा गया they demanded monarchy to surrender their wealth, ये बिल्कुल ही गलत स्टेटमेंट है। ठीक है, तो इसमें डी ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा। थर्टीएथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, one way in which caste system in traditional India and state system of pre revolutionary France are similar is that. ठीक है, आपको बताना है कोई तरीका, एक तरीका बताना है in which caste system in traditional India and state system of pre revolutionary France are similar. ठीक है, तो ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा social mobility was very limited. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर 31 देखिए इसमें क्या कहा गया। तो एक और आपके पास केस स्टडी है, ठीक है, डेमोक्रेसी से रिलेटेड केस स्टडी है, उसको आप लोग पढ़ लीजिए। और आते हैं असर्शन रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन पे। देखिए पहला असर्शन रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन जो 31 क्वेश्चन में दिया गया है, उसमें कहा गया democracy is not a magical solution for all problem. बिल्कुल सही बात है, डेमोक्रेसी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं होता। ठीक है, और रीज़न क्या दिया गया, democracy as a form of government only ensures the people to take their own decisions. ठीक है, डेमोक्रेसी सिर्फ ये इंश्योर करती है कि जो लोग हैं वो अपने डिसीजन खुद ले सकते हैं। ठीक है, बस इतना ही है। तो ये नहीं कह सकते कि ये सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा, असर्शन भी सही हो जाएगा, रीज़न भी सही हो जाएगा और एक्सप्लेनेशन भी सही हो जाएगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए पे आप टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर 32 देखिए, in which of the following cases democracy can not provide us a complete solution. तो किस केस में इनमें से जो भी केसेस दिए गए हैं उनमें से कौन सा ऐसा केस है जिसमें डेमोक्रेसी कंप्लीट सोल्यूशन प्रोवाइड नहीं कर सकती है। फर्स्ट दिया गया रिमूविंग पावर्टी कम्प्लीटली, ठीक है, बिल्कुल भी गलत है, डेमोक्रेसी से ही पावर्टी पूरा पूरा रिमूव नहीं हो सकता, सही है, इसका मतलब ये गलत है। मेंटेनिंग पॉलिटिकल इक्वालिटी, तो पॉलिटिकल इक्वालिटी तो डेमोक्रेसी से बनाई जा सकती है, तो ये तो गलत है, इसको तो हम लोग कर सकते हैं। प्रोवाइडिंग एजुकेशन फॉर ऑल, ये भी कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी से नहीं किया जा सकता, ठीक है, मतलब पूरी कंप्लीटली नहीं किया जा सकता, किया जा सकता लेकिन कंप्लीटली नहीं किया जा सकता। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए और सी जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 देखिए, 33 में कहा गया which among the following are the drawbacks of democracy. तो डेमोक्रेसी की ड्रॉबैक्स क्या हैं ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। फर्स्ट दिया गया instability and delays in implementation of public policies, बिल्कुल सही है, जो पब्लिक पॉलिसीज़ होती हैं उसमें थोड़ा बहुत डिले होता है, इम्प्लीमेंटेशन बहुत अच्छे से नहीं हो पाता, तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी ड्रॉबैक है डेमोक्रेसी की। करप्शन भी एक बहुत बड़ी ड्रॉबैक है डेमोक्रेसी की, ये भी सही है। Political politicians fight among themselves, ये भी एक ड्रॉबैक होती है डेमोक्रेसी की। तीनों के तीनों ऑप्शन जो है वो सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा all of the above.
नेक्स्ट क्वेश्चन 34 देखिए, इसमें कहा गया a democratic government is better than non democratic government because. तो देखिए जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से अच्छी है, आपको बताना है वो अच्छी क्यों है। ठीक है, फर्स्ट दिया गया it may or may not be accountable, गलत है। It always responds to the need of people, गलत है। It is more accountable in form of government. तो अगर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट देखी जाए तो ज़्यादा अकाउंटेबल गवर्नमेंट होती है, इसलिए ये नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से ज़्यादा अच्छी है। नेक्स्ट क्वेश्चन 35 है, the most common form of democracy that is prominent in our times is. तो सबसे ज़्यादा जो कॉमन है डेमोक्रेसी वो कैसी डेमोक्रेसी है, इस क्वेश्चन में पूछा गया। ठीक है, तो ये है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। जैसे भारत में भी देखा जाए तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी हम लोग डायरेक्ट प्रधानमंत्री को या चीफ मिनिस्टर को इलेक्ट नहीं करते, हम लोग रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करते हैं और वो जाके जब उनमें वोटिंग होती है, ये कह सकते हैं, उनमें देखा जाता है कौन सा मेंबर सबसे ज़्यादा वो लोग चाहते हैं, तो उसको प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर बनाया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर सर्व शिक्षा अभियान से रिलेटेड देखिए एक पैराग्राफ आपको दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे दो तीन बातें आपको याद रखनी है कि सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के लिए मेनली है और ये 2010 से स्टार्ट हुआ। ठीक है, अब देखिए मिड डे मील भी इसमें स्कीम भी जोड़ी गई और ये सब चीज़ें आपसे बोला गया है। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 36 है, एस एस ए मतलब सर्व शिक्षा अभियान के बारे में पूछा गया है। इसमें कहा गया सिंपली मीन्स, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है education for all. Next question में क्या कहा गया, सर्व शिक्षा, सर्व मतलब ऑल होता है, शिक्षा मतलब एजुकेशन होता है, और अभियान तो आप समझ ही गए हैं, अभियान मतलब एक तरीके से project. S S A is a partnership between, तो ये किसके किसके बीच में पार्टनरशिप है? ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट तीनों में ये एक पार्टनरशिप है। ठीक है, सर्व शिक्षा अभियान मतलब ये नहीं है कि पूरा पूरा रोल सिर्फ सेंट्रल पे पे करेगा या पूरा रोल सिर्फ स्टेट का होगा या पूरा रोल लोकल, तीनों का ही पूरा पूरा रोल होता है। मतलब तीनों जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो तीनों गवर्नमेंट आपस में मेलजोल करके इसको अप्लाई करवाती हैं। नेक्स्ट में कहा गया what is the major aim of Sarva Shiksha Abhiyan. तो सर्व शिक्षा अभियान का मेजर आपको बताना है एम क्या है। ठीक है, तो मेजर एम अगर देखा जाए तो पहला गया, पहला दिया गया to provide elementary education to girls, गलत है। To provide elementary education to rural poor, ये भी गलत है। सी में देखिए दिया गया है to provide elementary education to all children in the age group of six to fourteen. ये सिक्स टू फोर्टीन आपको याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, छः से चौदह साल के बीच में जितने भी बच्चे हैं उनको एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करना, ये किसका काम है? सर्व शिक्षा अभियान का काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, थर्टी नाइन देखिए, तो देखिए थर्टी नाइन में कहा गया है consider the following about mid day meal scheme and select the correct statement. तो मिड डे मील स्कीम से रिलेटेड आपको जो बातें कही गई हैं वो आपको फिर करेक्ट स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है। पहला दिया गया it is supported under S S A, बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट सही है। It was launched in year 1995, ये भी स्टेटमेंट सही है। 1995 में मिड डे मील को लॉन्च किया गया था। सी बोला गया under this the children would receive only one time meal for free. ठीक है, मतलब दोपहर का जो खाना होता है वो इनको फ्री में मिलता है। और इससे होता क्या है, जो अटेंडेंस रेशियो होता है वो कहीं ना कहीं प्राइमरी स्तर पे वो बढ़ जाता है। ठीक है, तो इसमें वन टू थ्री तीनों ही ऑप्शन जो होंगे वो सही होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आज का, इसमें देखिए क्या कहा गया, mid day meal scheme is financed and managed by, ठीक है, तो फाइनेंस कौन करता है मिड डे मील स्कीम को, तो ministry of human resource development, ठीक है। तो अब इसका नाम फिलहाल मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो गया है, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एमएचआरडी जो था वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन अब हो गया है according to new education policy, ठीक है। तो ये हमारे पास कुछ फोर्टी क्वेश्चंस थे जो अभी हम लोग ने डिस्कस किए। नेक्स्ट बहुत जल्द आपके सामने एक और आ, मतलब टर्म वन का जो भी Sample Paper है उसको बहुत जल्द लेके आएंगे, तो हम लोग से जुड़े रहिए। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।